रनिंग नमस्कार, स्वागत दोस्तों, मैं आशिमा और जैनेन्द्र वादे के मुताबिक हैश टैग मी टू पर लाइव लेकर हाजिर हैं। आशा है कि आप सब हमारे साथ इस डिस्कशन में धीरे धीरे जुड़ेंगे और फाइनली तारा जी को टाइम मिला हमारे साथ जो है बात करने का। तो आप भी जो है हमारे साथ इस डिस्कशन में जुड़िए और अपने अपने सवाल रखिए। तो दोस्तों, साल भर पहले की बात है, ये हैश टैग मी टू ये अमेरिका से मेरे ख्याल से स्टार्ट होता है, जिसके जिसके अनुसार और वो पूरे वर्ल्ड में इतना व्यापक रूप से फैला है, जिसके अंतर्गत ये था कि लड़कियाँ जिनके साथ ज़िंदगी में कभी भी मॉलेस्टेशन जैसी या किसी इस तरह की कोई भी हरकत एक भी बार हुई है, वो सब की सब लड़कियाँ जो है सोशल मीडिया पर हैश टैग मी टू एक बार डालें, जिसका हिस्सा मैं भी थी, मैंने भी जो है उस टाइम पे हैश टैग मी टू करके डाला था। साल बीतता है, तनुश्री की खबर जो है आती है, वो नाना पाटेकर नाना पाटेकर पर एक सेट के सेट पर होने वाली बदसलूकी का अपना जो है मीडिया में अपना पक्ष रखती हैं कि ऐसे ऐसे उनके साथ जो है वहाँ पे जो है बदसलूकी हुई, फिर उनके, उसके बाद उन पर हमला भी हुआ, उनके करियर पर भी असर आया। उसके बाद ये सिलसिला हैश टैग मी टू फिर से चल पड़ता है, जिसका कि असर सिर्फ मीडिया बॉलीवुड इंडस्ट्री पर ही नहीं रहता, ये होते होते मीडिया पर पहुंचता है, होते होते ये जो है पॉलिटिक्स तक पर पहुंचता है। और इस इस तरह की स्टोरी सामने आती हैं कि जिससे तो कईयों का डाइजेशन जो है, मतलब कि कईयों कईयों को तो डाइजेस्ट ही नहीं हुई स्टोरीज इस तरह की, जिस तरह की कहानियाँ जो है महिलाओं ने इस, इस तरह की लिखी हैं। आप जो है मतलब कि आप सभी जानते हैं जो भी सोशल मीडिया पर सक्रिय हैं, ऐसी ऐसी स्टोरीज जो है महिलाओं ने दोस्तों शेयर की हैं कि कईयों का या तो डाइजेस्ट मतलब मतलब कि कईयों को डाइजेस्ट ही नहीं हुई है, या कईयों का पढ़ के ऐसा डाइजेस्ट खराब हुआ, डाइजेशन उनका ख़राब हुआ, ऐसा उनका हाजमा ख़राब हुआ है कि या तो वो उनका मजाक उड़ाते मिलते हैं या वो हैश टैग मी टू के विरोध में ही होते हुए नज़र आते हैं। तो हमारे साथ तारा मौजूद हैं। हालांकि तारा जो है अपना एकेडमिक क्रेडेंशियल जो है इनका ज्योग्राफी में है, लेकिन इस वक्त हम अगर देखें तो स्त्रियों के मुद्दे पर बहुत ही व्यापक रूप से समझ रखने वाले कोई व्यक्ति हमें नज़र आते हैं तो उनमें से एक जो है तारा शंकर जो है बहुत ही माने हुए व्यक्ति हैं। तो हमें हम आपका जो है बहुत बहुत यहाँ पे स्वागत करते हैं तारा।
Thank you Ashima, thank you Jainendra.
<laughs> Okay, तो तारा, इससे पहले कि हम इसकी हिस्ट्री, इसके हिस्टोरिकल पार्ट पे चर्चा करें हैशटैग मी टू के कि ये कहाँ से शुरू हुआ था, क्या था, सबसे पहले तो ये जो एक सवाल घूम रहा है खासकर पैट्रियार्क सोसाइटी के कुछ मर्दों की तरफ से, पहले क्यों नहीं बोली, पहले नहीं बोली, यहाँ तक कि एक मेरे उसमें तो एक आ, क्या बोलते हैं कमेंट तक मैंने देखा किसी का कि पहले नहीं बोली आप जिस समय आपके साथ ये सब हो रहा था, दैट मीन्स कि आपकी उसमें रजामंदी थी, ठीक है। और मतलब कि इतने लंबे समय तक आप चुप थी, यानी कि आपकी उसमें मतलब कि कहीं ना कहीं या तो रजामंदी थी या फिर अभी आपके बोलने का कारण ये कि आपको एक ये या तो पब्लिसिटी स्टंट है या एक मतलब पब्लि पब्लिसिटी पाने का एक ज़रिया है। तो पहले क्यों नहीं बोली, तो पहले नहीं बोलने के क्या-क्या कारण नहीं हो सकते हैं?
हाँ, पहले तो जितने भी हमारे साथ जुड़ने वाले लोग हैं, जो अभी जुड़ेंगे या फिर जुड़ते रहें या जुड़ चुके हैं, उन सबको मेरा नमस्कार। ये सवाल ज़रूर थोड़ा बीच से है, लेकिन यही सवाल सबसे अधिक कौंध रहा है लोगों के दिमाग में जो इसका विरोध कर रहे हैं। मैं थोड़ा शुरुआत से कह देता हूँ कि metoo कैंपेन है क्या चीज़। पहली बार एक सोशल एक्टिविस्ट थी ताराना बुर्के, 2006 में उन्होंने metoo हैशटैग चलाया था। उसमें माई स्पेस हुआ करता था, ऑर्कुट माई स्पेस का ज़माना था वो, और उन्होंने ये metoo
मतलब ऑर्कुट से पहले भी इस तरह का मतलब सोशल नेटवर्किंग स्पेस था।
हाँ। हाँ, माई स्पेस था, ऑर्कुट था, इस तरह की चीज़ें थीं। और 2006 की ये बात है, उस समय वो सोशल एक्टिविस्ट तराना बुर्के ने इस इस हैशटैग को यूज किया था। वो बात ये थी कि एक लड़की तेरह साल की थी, उसके साथ सेक्सुअल असॉल्ट हुआ था, माने रेप हुआ था, तो उसको ये सिंपथाइज तक नहीं कर पाए थे कि किस तरह से हम उनको सिंपथाइज करें या उसको सहाय वो करें, सहज करें इस बात को लेकर के। बाद में ये बात उन्हें बहुत कचोटती रही और उन्होंने सोचा कि काश मैं कह पाती हैं, कह पाती कि मी टू, मेरे साथ भी ऐसा हुआ था इस तरह का कुछ। तब उस लड़की को शायद एक संबल मिल जाता उस बच्ची को। मैं उसको बच्ची समझ करके कह नहीं पाई पूरी बात कि हाँ मी टू कैसे कहूँ। तब इन्होंने इसको हैशटैग बनाया था। बाद में जो शुरू हुआ वो 15 अक्टूबर 2017 की बात है। वो दिन जब ट्वीट किया था अलीसा मिलानो ने, अलीसा मिलानो ने किया था, film producer, Bollywood I mean Hollywood के बहुत बड़े film producer I mean Weinstein, उनके बारे, हार्वी वाइंस्टीन, उनके बारे में ट्वीट किया था कि उन्होंने सेक्सुअली असॉल्ट किया है, ठीक है।
जी। हम्म।
और वहाँ से मी टू हैशटैग शुरू हुआ और वो इतना तेज़ फैला कि 24 घंटे के अंदर ही अंदर ने 30 लाख लोगों ने, मतलब 25-30 लाख लोगों ने उसको रिट्वीट किया। और ये फेजेस में चलता रहा, कई कंट्रीज़ में चलता रहा। फिर अब आते हैं इंडिया पर। इंडिया में ये शुरू हुआ फिर से ज़ोर शोर पर जब तनुश्री दत्ता ने ये मामला उठाया। उस समय भी 2017 में भी अक्टूबर में metoo पूरे वर्ल्ड में चला था और उसका दायरा इतना बड़ा हो गया कि अमेरिका के सीनेट, अमेरिका का जो पार्लियामेंट है, उसमें कुछ लेडी पॉलिटिशियन भी उभर के आई कि कुछ पॉलिटिशियन भी हमारे साथ किए हैं। इनफैक्ट आर्मी में भी ये बात उठी। इनफैक्ट चर्च के लिए भी church too, hashtag church too भी निकला था कि चर्च में जो होने वाली चीज़ें हैं वो भी सामने आनी चाहिए, वो आ नहीं रही हैं। आर्मी से लेके मेडिकल से लेकर के म्यूज़िक इंडस्ट्री से लेकर के फिल्मी दुनिया से लेकर के स्पोर्ट्स तक ये बात गई थी। ऐसा कोई फील्ड नहीं छूटा जब ये हैशटैग ना चला हो। इसकी व्यापकता का अंदाज़ा ये लगाया जा सकता है, ये भले ही एक सडन आउटब्रेक है, ठीक है, लेकिन इसकी व्यापकता इतनी अधिक है कि इसको, हाँ
ये सडन आउटब्रेक है या आउटरेज है, इसमें भी हमें थोड़ा डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा।
बिल्कुल, आप बिल्कुल उसको आप सडन आउटरेज भी कहें, आउटरेज कहें तो ज़्यादा बेहतर है, वो टर्मिनोलॉजी ज़्यादा बेहतर है।
हम्म।
मतलब एक घटना के रूप में मैं कहता हूँ कि इतना तेज़ फैलने वाली बहुत कम घटनाएँ होती हैं, ठीक है।
हम्म हम्म
अब आपके उस सवाल पर आते हैं जो आपने सवाल किया कि पहले क्यों नहीं, ठीक है, पहले क्यों नहीं।
हम्म।
पहली बात तो ये लोगों को समझ लेनी चाहिए कि इतना आसान था क्या पहले, आज भी कौन सा आसान है।
हम्म।
ये बात खोलना आज भी क्यों, कैसे आसान है। पहली बात तो ये कि सेक्सुअल हैरेसमेंट करने वालों की आप कैटेगरी देखिए, कौन हैं ऐसे लोग। सेक्सुअल हैरेसमेंट करने वालों में से ज़्यादातर लोग वो हैं जो गार्जियनशिप की पोजीशन में होते हैं, जिनके ऊपर जिम्मेदारी होती है कि वो एक गार्जियन है, ठीक है। घर वाले लोग, चाचा, मामा, फूफा, ताऊ, अपना टीचर, ठीक है, पड़ोस के मामा जी के लड़के, पड़ोस के भैया जी, ठीक है, या फिर आपका बॉस जो आपको नौकरी दे रहा है, या फिर ऐसे लोग जिनके खिलाफ आप बोल नहीं सकते, या फिर आपके साथ इतनी कम उम्र में होता है कि आपको समझ ही नहीं आता कि ये बात किससे कही जाए, ये गंदी बात है, छुपाने वाली बात है, हम किससे कहें और कौन मुझ पर यकीन करेगा। तो जो जो लोग ये कहते हैं तब क्यों नहीं कहा, तब नहीं कहने के पीछे हजार कारण हो सकते हैं, ठीक है। सामाजिक कलंक, चार लोग क्या कहेंगे, ठीक है, हमारी बात पर यकीन कौन करेगा, ठीक है, पुलिस ही कौन बड़ी जेंडर सेंसिटिव है कि हम कह देते तो पुलिस हमारे लिए न्याय कर ही देती, घर में हमारी इज्जत क्या रह जाएगी, हो सकता टीचर ने किया हो तो स्कूल जाना ही बंद करवा दें घर वाले, उसके खिलाफ कुछ करने के बजाय, हमें सांत्वना के बजाय हमारे ऊपर विक्टिम ब्लेमिंग होने लगे, जो कि होता है अक्सर, हमने देखा है। तो कह पाना इतना ही आसान होता तब तो बात ही क्यों इतनी बिगड़ती, बात कह पाने की ही तो है। तो हमने देखा है कि इस तरह के चीज़ों के खिलाफ एक कल्चर ऑफ साइलेंस, चुप्पी की संस्कृति पहनाई गई है सेक्सुअल हरासमेंट के से के इर्द गिर्द।
हम्म।
अब ये बात चाहे सेक्सुअल अब्यूज मेल चाइल्ड का हो, पुरुष का हो, अथवा थर्ड जेंडर का हो, या फिर महिला का हो, इन सारों के तरफ एक कल्चर ऑफ साइलेंस डेवलप किया गया है, ठीक है। उनमें से किसी के लिए भी बोलना आसान नहीं है। 2006 का सर्वे बता दूं, भारत सरकार ने ही करवाया था, ठीक है। उसमें यह बात उभर के आई थी कि अगर मेल, अगर चिल्ड्रन का सेक्सुअल अब्यूज़ देखा जाए तो उसमें मेल का सेक्सुअल अब्यूज़ ज़्यादा होता है, फीमेल का थोड़ा कम। 52% मेल्स वर सेक्सुअली अब्यूज्ड 18 साल की उम्र तक में, और 39-40% के आसपास फीमेल थी।
हम्म।
कौन मुंह खोल पाया रहा और उनके साथ करने वाले कौन थे? ज़्यादातर लोग पड़ोस के, घर के अथवा सीनियर जो स्कूल में या जानने वाले।
या जानने वाले।
और उस बचपने में ज़्यादातर लोग कह ही नहीं पाते। हाँ, लेकिन इसका असर ये पड़ता है कि आप एक मेंटल ट्रॉमा में, एक एंग्जाइटी में लगातार जीते हैं। जब आप फाइट करते करते इंटरनली इस उम्र तक आते हैं कि अब बहुत हो गया, किसी से कह दें क्या, काउंसलर के पास चले जाएं क्या, तब इस तरह का मूवमेंट शुरू होता है तभी आप देखते हैं कि करोड़ों लोग एक साथ बोलने लगते हैं, तब आपको लगता है कि फर्जी है।
हम्म हम्म
नहीं, ये वो दबा हुआ मेंटल ट्रॉमा है, वो साइकोलॉजिकल मेंटल इलनेस है जो खुल के आ रहा है कि ये कह देने से एक गुबार तो निकलेगा, एक जो दुख है वो तो निकलेगा कि देखो दुनिया वालों कि कितना खराब कंडीशन है जिस चुप्पी पर आप संस्कृति का ढोल पीट रहे हैं अथवा इस चीज़ का गुमान कर रहे हैं कि हम बहुत सही हैं या नैतिकता की बात कर रहे हैं, सब फर्जी है।
हम्म। हम्म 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 हम्म। अच्छा जैनेन्द्र कितने लोग हमारे साथ अभी तक जुड़े हैं और कोई सवाल आया है क्या?
अभी तक करीब पैंतीस चालीस लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अभी घट रहा है वो, कभी पच्चीस, कभी अट्ठाईस, कभी तीस।
हाँ। अच्छा।
लेकिन एक जो गिनीज कपिल है, वो आशिमा दी को प्रणाम कर रहा है और ये कह रहा है ताराशंकर जी को कि आपको सुनने के लिए हम एक किलोमीटर दूर कहीं आए हैं, क्योंकि
हाँ।
ओह,
हम जहाँ रहते हैं वहाँ नेट बहुत स्लो है।
ओहो हो O thank you thank you thank you so much.
thank you so much.
Ginni क्या नाम बताया आपने?
Guinness Kapil.
Guinness Kapil, okay, thank you so much Guinness Kapil. अच्छा तारा, <clears throat> एक टर्म है पब्लिक कॉन्शियसनेस, जो आपने एक कल्चर ऑफ साइलेंस की बात कही है, कहीं ना कहीं ये उसके अपोजिट में काम करता है।
हम्म
क्या हम ये कह सकते हैं, क्योंकि अब जैसे हम पहले वो जो जिन भी लड़कियों के साथ जो मतलब ऑफेंडर्स थे या जिस तरह से उनके साथ अब्यूज़ हुआ, अगर वो उस टाइम बोलती तो शायद अकेले पड़ जाती।
हम्म
अभी एक हुजूम है तो क्यों ना हम भी इसमें बोलें, हम भी इसमें बोलें, तो ये इस तरह से कि पब्लिक कॉन्शियसनेस इसे भी कहा जा सकता है।
हम्म हम्म
जैसा कि निर्भया के टाइम पे हमने देखा था, एक एक अकेले उसमें कोई नहीं बोलता है, अचानक जो है एक तरह का हुजूम आता है, फिर उसके बाद एकदम से क्या बोलते हैं, एक पब्लिक कॉन्शियसनेस डेवलप होती है, है ना।
हम्म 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 हम्म।
तो ये इसको मैं एक मतलब पर्सनली इसको मैं एक पब्लिक कॉन्शियस के तौर पे मैं देख रही हूँ, लेकिन जिस तरह का मैं विरोध भी मैं देख रही हूँ, खासकर ये पैट्रियार्क, मतलब पैट्रियार्क बार बार कहो तो शायद उन्हें बुरा भी लगता है इस तरह के लोगों को, उनकी तरफ से विरोध भी मैं देख रही हूँ। तो कितना ये पब्लिक कॉन्शियसनेस का ये काम करेगी, ये पब्लिक कंसाइंस का काम करेगी, ये जो metoo जो ये मुहिम है?
बिल्कुल, ये सवाल बड़ा वाजिब है क्योंकि बार बार ये बात आती है।
क्योंकि हम देख सकते हैं कि निर्भया से पहले प्री निर्भया और उसके बाद जो मतलब कि ये मतलब एक मैं मैं देखो कानून बदलने की बात नहीं कर रही, मैं किसी तरह के आ, मतलब किसी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट की बात, मैं एक पब्लिक कंसाइंस की मैं बात कर रही हूँ।
हाँ। हम्म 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 हम्म, हाँ। हम्म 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 हम्म
तो इस तरह से मतलब इसको क्या एक पब्लिक कंसाइंस का नाम दिया जा सकता है क्या?
काफ़ी हद तक मैं दो तीन पॉइंट्स हिस्टोरिकली रखना चाहूँगा कि ज़माना बदल गया है, इंफॉर्मेशन फ्लो का ज़माना है, ठीक है, ये एक रियलिटी है।
ठीक है।
रियलिटी ये भी है, फैक्ट ये भी है कि अकेले इंडिया में 25 करोड़ लोग, लेटेस्ट डेटा बता रहा हूँ, 25 करोड़ लोग फेसबुक पर हैं, इंस्टाग्राम और ट्विटर मिला दिया जाए तो ये 40 करोड़ के आसपास पॉपुलेशन जाती है।
हम्म।
40 करोड़ लोग अकेले इंडिया से जुड़े हुए हैं जिस सोशल मीडिया पर, वहाँ पर कोई बात उठ रही है तो उतने बड़े मूवमेंट को एक सिरे से खारिज करने वाला चीज़ मुझे आलोचना नहीं, एक चिढ़ सी लगती है।
हम्म।
आलोचना उसे कहते हैं जो तथ्यों पर बेस्ड हो, कुछ लॉजिक हो। हालाँकि कुछ आलोचनाएँ इसकी हैं दमदार, मैं उस पर आऊँगा बाद में कि कुछ आलोचनाएँ होती हैं।
हम्म।
हर मूवमेंट में कुछ एक चीज़ें होती हैं, पूरी तरह इंक्लूसिव नहीं होता, कुछ लोगों को एक्सक्लूड करके चलता है, इसीलिए आलोचनाएँ ज़रूरी भी होती हैं।
हम्म। हम्म।
मतलब जितने भी फेमिनिस्ट मूवमेंट रहे हैं सब कंप्लीट कुछ नहीं होता है, ठीक है, आप इंक्लूजन करते जाइए तो होता जाता है।
हम्म। हम्म।
इसको और पीछे लेके जाते हैं। रेप लॉ इंडिया में 1860 में आया, आईपीसी लागू हुआ, ठीक है। पहली बार रेप लॉ में चेंज कब हुआ? 1990 में, 30 साल बाद। क्यों? फुलमनी दास करके एक लड़की थी, साढ़े दस साल की उम्र थी, उसके पति की उम्र 35 साल थी। शादी की पहली रात में, सुहाग रात में सेक्स करने से वो लड़की मर गई, ठीक है।
हम्म। अरे।
लेकिन उसके पति पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सका, आरोप नहीं तय किया जा सका कोर्ट द्वारा, सुप्रीम कोर्ट द्वारा, इसलिए क्योंकि उस समय का नियम यह था, लॉ यह था कि अगर लड़की 11 या उससे नीचे है तो उस पर कानून नहीं लागू होगा, यानी पति की उम्र, पत्नी अगर 11 से छोटी है तो पति द्वारा किया गया जबरन सेक्स रेप नहीं कहलाएगा, ना तो सेक्सुअल असॉल्ट कहलाएगा। अब उस पर इतना बड़ा मूवमेंट खड़ा हुआ, पूरे देश भर से बहुत सारे डॉक्टर्स ने अपनी रिपोर्ट सौंपी और कहा कि नहीं, इस तरह के बहुत केस आ रहे हैं, इनफैक्ट ये क्रुएल्टी है। तब जा कर के उम्र बढ़ी, शादी की मिनिमम उम्र बढ़ाई गई, बाद में शारदा एक्ट द्वारा चौदह किया गया, पहले बारह किया गया फिर चौदह किया गया, जिसका भी विरोध हुआ था। लेकिन ये मूवमेंट खड़ा हुआ था, एक एक केस, ये एक घटना थी जो मूवमेंट का रूप बढ़ा और सबको फायदा हुआ, लॉ में चेंज हुआ।
हम्म।
अगला चेंज कब आया? बहुत लंबा टाइम लग गया। 1980 की बात है, जब मथुरा नाम की लड़की का दो पुलिस वालों ने रेप किया था थाने में, ठीक है, और कोर्ट ने रेप साबित नहीं किया था। ये कहते हुए कोर्ट का वर्डिक्ट था, सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट था कि लड़की टू फिंगर टेस्ट में फेल, फेल हो रही है और ये कि उसे उसके शरीर पर खरोच के निशान नहीं है जिन्होंने रेप किया अथवा लड़की के शरीर पर, ऐसी तमाम चीज़ें कहीं, ठीक है, और इसलिए ये साबित नहीं होता कि रेप है। तो उस मामले में सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट को चैलेंज करने वाले अपने ही दिल्ली यूनिवर्सिटी के तीन प्रोफेसर थे। उन्होंने कहा कि इसमें बहुत झोल है, हाँ, इस, इस आपके वर्डिक्ट में बहुत सा झोल है कि टू फिंगर टेस्ट में तो हर शादीशुदा महिला फेल हो जाएगी, टू फिंगर टेस्ट में प्रॉस्टिट्यूट के ऊपर रेप हुआ हो तो साबित नहीं हो सकता, ये तो कोई लॉजिक नहीं बनता।
हम्म।
गन पॉइंट पर किसी का रेप किया जाए तो खरोच का निशान कैसे आएगा, क्योंकि आप हिल डुल नहीं सकते। आपके बेहोशी की हालत में रेप किया जा सकता है, आप हिल डुल नहीं सकते, खरोच का निशान की कौन सी बात है।
हम्म।
ऐसी तमाम चीज़ें, सीमन की बात आती है वो कई बार साबित नहीं होता। आज की डेट में कॉन्डोम लगा के कोई रेप करे तो कैसे साबित करोगे कि सीमन नहीं लगा है तो रेप नहीं हुआ, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ा ना कि रेप नहीं हुआ। तो सोचो, उस समय मथुरा रेप केस के बाद लगातार मूवमेंट चला, फिर रेप लॉ में चेंज करना पड़ा, सुप्रीम कोर्ट को मानना पड़ा कि हाँ इस बात में दम है।
हम्म।
फिर आया भंवरी देवी का केस, ठीक है, भंवरी देवी के केस में यह हुआ कि ऊँची जात के लोगों ने रेप किया था और कोर्ट के वर्डिक्ट, हाँ बिल्कुल कथित ऊँची जात, कोर्ट के वर्डिक्ट में ये कहा गया, ठीक है, उसमें लॉजिक ये दिया गया था कि ऊँची जात के लोग जब नीचे जात के लोग को छूते नहीं तो रेप कैसे कर सकते हैं, और इस तरह के और कई चीज़ें, ठीक है।
हम्म। कथित ऊँची जाते हैं। अरे वाह!
मतलब कितनी, मतलब कितना पेट्रियार्की या मिसोजिनी या सेक्सिज्म भरा हुआ था उस समय।
हम्म हम्म।
आप जजेस में भी देख लें, पुलिस में भी देख लें, भरा है, हमारे पूरी सोसाइटी में भरा है, और वो सोसाइटी से ही निकल के जाते हैं, कहीं मंगल ग्रह से नहीं आते, ठीक है।
हम्म।
फिर एक मूवमेंट खड़ा हुआ और भंवरी देवी के केस में वर्डिक्ट आते आते इतना बड़ा मूवमेंट खड़ा हुआ कि रेप लॉ में थोड़े बहुत परिवर्तन करने पड़े। फिर आया विशाखा जजमेंट। विशाखा जजमेंट में sexual harassment at work place लाया गया, मूवमेंट का परिणाम था, ऐसे ही थोड़ी ना आ गया।
हम्म।
फिर आया निर्भया केस, एक बड़ा जंक्चर।
हम्म।
निर्भया में हम आप सब लोग 20 दिन तक सड़कों पर ही थे।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
जस्टिस वर्मा कमेटी रिकमेंडेशन आई, सारी नहीं मानी गई लेकिन कुछ तो बदलाव हुआ, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो बिना मूवमेंट के कुछ होता नहीं। अब आलोचना करने वाले इस मूवमेंट की भी थे कि मोमबत्ती गैंग, आप आलोचना करने को कर सकते हैं लेकिन बदलाव कैसे आएगा?
हम्म।
जब कानून में बदलाव आता, आता है तो पूरे देश को प्रभावित करता है। गलत है तो गलत तरीके से, अच्छा कानून है तो अच्छे तरीके से, ठीक है।
हम्म।
तो ये भी एक मूवमेंट है, सोशल मीडिया एक रियलिटी है, सबको पता है। और इतना बड़ा ये माध्यम है कि आज कोई भी न्यूज़पेपर, कोई भी न्यूज़ चैनल इसकी बराबरी नहीं कर सकता, इसके आधे का आधा भी पहुंच नहीं रखता पूरी दुनिया का कोई भी, कोई भी सोशल नेट, कोई भी न्यूज़ चैनल अथवा प्रिंट मीडिया।
हम्म।
तो आप कैसे खारिज कर सकते हो कि इस पर चलने वाला मूवमेंट किसी भी तरीके से कम प्रभावशाली अथवा फर्जी है, ठीक है।
हम्म।
तो पब्लिक कॉन्शियसनेस पर आते हैं, ठीक है।
हम्म।
ये बात सच है कि जब परपीट्रेटर एक जैसे हों अथवा हम विक्टिम एक जैसी परिस्थिति से गुजर रहे हों, तो जब कोई बोलता है तो हमें संबल मिलता है कि हम भी बोल दें क्या अब अब मिला है एक सहारा।
हम्म।
ये उसी तरह की बात हुई जब 2017 न्यू ईयर की ईव में 400-500 IT professional, doctor, engineer Bangalore की सड़कों पर सैकड़ों लड़कियों का एक साथ मॉलेस्टेशन किए थे।
हम्म।
कौन सा ऐसा थ्रेड था, क्या धागा था कि आपके दिमाग में आया कि छेड़ते हैं? ट्रेनिंग, सोशल ट्रेनिंग।
हम्म।
इसी तरह का ये कॉन्शियसनेस है कि लोग बोल रहे हैं अब हमें भी बोलना चाहिए, बहुत हो चुका, बहुत सह चुके, बहुत मेंटल ट्रॉमा, एंग्जाइटी, बार बार जो अनिद्रा आती है या फिर पिल्स लेनी पड़ रहे हैं, गोलियां लेनी पड़ रही हैं, नींद की गोलियां लेनी पड़ रही हैं, अब कह देते हैं, कहने से शायद मन हल्का हो जाए या मेरे मन का गुबार निकल जाए। आपने देखा होगा कि ज़्यादातर metoo कहने वाले नाम नहीं ले रहे हैं, ठीक है, परहेज कर रहे हैं और वो, वो नहीं कह रहे हैं कि हम, हम एफ I R ही करने जा रहे हैं, हमें, हमें अभी जस्टिस चाहिए और वो भी पुलिस के द्वारा।
हम्म। हम भी नाम लेने से परहेज कर रहे हैं। हम्म।
कुछ जा भी रहे हैं, जिन्हें लग रहा है वो जा भी रहे हैं, स्वागत है।
और लॉ कहता है कि बैक डेट में भी अगर आपके साथ इस तरह का असॉल्ट हुआ तो आप जा सकते हैं। ये वो ज, ज़मीन जायदाद का मामला नहीं है कि वो केस खारिज हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
ये ऐसा मामला है जिसमें बैक डेट में भी आप जा सकते हैं कोर्ट में। वो चीज़ें हैं कि आप पुराने मामले पर उठा सकते हैं, ठीक है।
हम्म।
अब हाँ।
ओके। अच्छा Tara, let's be realistic at this point कि जैसा कि आप कह रहे हो कि इस तरह के लॉज जो होते हैं मतलब ग्रेजुअली जो है चेंजेस आते हैं, धीरे धीरे करके जो एक मूवमेंट एक दिशा में एक सर्टेन डायरेक्शन में आगे बढ़ता है, राइट।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन समाज का एक तबका है जो पढ़ लिख कर भी, जो ऊँचे ऊँचे ओहदों पर पहुँच कर भी ना केवल मतलब इस चीज़ के प्रति अपनी अनभिज्ञता दिखाता है, बल्कि निहायत जिसे कहते हैं कि मतलब अगर सही शब्द का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ कि ढीठ है, कि मतलब ना केवल वो उसको खारिज कर, करता है, मजाक उड़ाता है बाकायदा।
हम्म। हम्म।
जैसे आपने अभी अपने एक केस में जिक्र किया है कि उस, उसको चैलेंज करने वाले बाकायदा तीन प्रोफेसर्स थे, मतलब प्रोफेसर यानी मेरे से ज़्यादा पढ़े लिखे होंगे जो हम चर्चा कर रहे हैं, उनकी मतलब इस चीज़ पे भी समझ अच्छी खासी काम करती है। तो जब ये समाज का तबका इतना ज़िद्दी है, जो चेंज इस तरह का नहीं लाने दे रहा है, जो नहीं लाने पर आमदा है, मुझे तो लगता है कि नब्बे परसेंट या ज़्यादा ही अगर मतलब कि कंसेशन करे तो शायद सत्तर परसेंट जो बदलाव, जो सकारात्मक बदलाव इस दिशा में आने हैं वो इस तबके के, क्योंकि पढ़ लिख जाने के बावजूद, समाज में जो है एक अच्छी जगह पर आ जाने के बावजूद जो है नहीं इन चीज़ों को स्वीकार करने की ज़िद की वजह से रुके हुए हैं। तो हम मतलब कि कैसे, क्योंकि तो हम लोग मतलब कैसे मान लें कि ये मूवमेंट आगे जाके मतलब कामयाब होने वाला है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये जो तबका अलग खड़ा होगा और जो metoo के समर्थन में या इस तरह या एक तरह का कॉन्ट्राडिक्शन मुझे दिखाई दे रहा है बहुत ज़्यादा, क्योंकि दो एक्सट्रीम तरह की हम लोग चीज़ें देख रहे हैं, बीच की तो खैर नज़र आती रहती हैं, एक्सट्रीम है बिल्कुल।
हाँ हाँ। हम्म।
और वो भी मतलब हम ये नहीं कह सकते कि मतलब कि जो है अनपढ़ तबका है या कोई है, तो ये मतलब तारा बहुत ज़्यादा मतलब क्या कहें कि ये एक तरह का हिंड्रेंस मतलब क्रिएट कर रहा है ये जो तबका है, इसको सुधरने में मतलब कि कैसे वो किया जाए।
इसको एक चीज़ हमें निकलना होगा, इसे फिलोसॉफिकल चीज़ है, साइकोलॉजिकल चीज़ है। पहली बात तो ये कि एजुकेशन को एजुकेशन को रोमांटिसिज्म से हमको बाहर आना है, ठीक है। एजुकेशन रामबाण औषधि नहीं है, हर चीज़ का सलूशन नहीं है, ठीक।
हम्म, हम्म, हम्म।
जेंडर सेंसिटिविटी एक अलग एजुकेशन है जो समाज से ज़्यादा तय होती है, पढ़ाई लिखाई से भी तय होनी चाहिए, जो कि नहीं हो पा रही है। अब जेंडर सेंसिटिविटी वाली बात आती कहाँ? सेक्सुअल असॉल्ट है क्या चीज़? एक्चुअली ये पावर है, पावर है कि ये प्रिविलेज है मेन का, मेन होने का प्रिविलेज है सोसाइटी में, ठीक है। और ये बात वर्षों से, सदियों से, धर्म ग्रंथों के माध्यम से, लिटरेचर के माध्यम से, तमाम चीज़ों के माध्यम से ये बात तय की गई है कि महिला होना मतलब एक कंज्यूमेबल थिंग बन गई है, कमोडिटी जिसे कहते हैं, कमोडिटी बन चुकी है, उनको शोषण किया जाना चाहिए या ये उपभोग वाली वस्तु हैं।
कमोडिटी। हम्म। हम्म।
महिला ही नहीं, पुरुष भी और भी लोग। That means sex एक ऐसी चीज़ बना दी गई है जिसमें महिला सबसे नीचे वाले पायदान पर है। इनफैक्ट मैं तो कहता हूँ महिला हटा दो तो पुरुषों के साथ भी रेप होना शुरू हो जाएगा बड़े पैमाने पर, मतलब उतनी ही संख्या में हो भी रहा है आज की डेट में, ऐसा नहीं है।
हम्म
हाँ, कंपैरेटिवली महिलाएँ बहुत ज़्यादा घाटे में हैं। तो एक तो ये पढ़ा लिखा होने के बावजूद बहुत सारे लोग ये प्रिविलेज नहीं छोड़ना चाहते हैं, ठीक है।
हम्म
और इस प्रिविल इस वाली चीज़ को, सेक्स जैसी चीज़ को जबरन हासिल करने के चक्कर में, भाई सेक्सुअल हैरेसमेंट है क्या, रेप है क्या? सेक्स को बिना सहमति, बिना मर्जी के मतलब हासिल किया जाने वाला ज़बरदस्ती जिसे कहते हैं, रेप वही है, सेक्सुअल हैरेसमेंट वही है, मॉलेस्टेशन वही है, ठीक है।
हम्म
तो ये पढ़ा लिखा होने से बहुत लीनियर रिलेशनशिप नहीं है, बहुत सीधा रिलेशनशिप नहीं कि आप पढ़े लिखे हैं तो नहीं करेंगे।
हम्म
पचौरी साहब नोबेल मिल गया, किए हैं, जज से लेकर के कौन कौन सा बड़ा ओहदा छूटा है जो अधिक अधिकतम पढ़ने वाले लोग, पीएचडी करने वाले लोग, प्रोफेसर्स लोग इसमें हैं। पढ़ाई लिखाई का इससे बहुत कम लेना देना है। और वैसे भी हम जेंडर सेंसिटिविटी कौन सी सीखते हैं हमारी पढ़ाई में, कहाँ है जेंडर सेंसिटिविटी? हमारे सिलेबस तक ऐसे डिजाइन किए गए हैं, हमारी सारी चीज़ें एग्जैक्टली जेंडर सेंसिटिव सिलेबस नहीं है।
हम्म। सीता सीता झाड़ू लगाती है, राम बाजार जाता है।
और जेंडर सेंसिटिविटी में वीमेंस स्टडीज़ कौन पढ़ता है?
हम्म
मतलब 500 में से एक बंदा कोई जानता है जो वीमेंस स्टडीज़ का नाम सुना होता अथवा पढ़ता है, ठीक है।
हम्म
वो 500 भी कितने हज़ार लोगों में से आते हैं छटके ग्रेजुएशन के लेवल पर। कौन सा जेंडर सेंसिटिविटी हम पढ़ाई करते हैं? हमारा समाज जैसा है, समाज से ज़्यादा सीखते हैं। इसका मतलब है जेंडर के बारे में हमारी समझ हमें समाज ज़्यादा सिखाता है, और समाज मोटा मोटी कैसा है ये बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
हम्म।
तो पढ़ाई लिखाई को इससे अलग करो, उस रोमांटिसिज्म से हमें बाहर आना है, क्योंकि पढ़ाई लिखाई करने वाले हिटलर के समय में भी जो कॉन्सेंट्रेशन कैंप बनाते थे वो भी पढ़े लिखे थे, उन पर गोलियाँ चलाने वाले भी पढ़े लिखे थे, और नर्सेज को बाकायदा बच्चों को मारने के लिए इंजेक्शन दिए जाते थे।
हाँ बिल्कुल।
तो पढ़ाई लिखाई अगर पर्पजिव नहीं है, अगर सेंसिटिव नहीं है, ह्यूमन सेंसिटिव या जेंडर सेंसिटिव कह लीजिए, तो वो आपके लिए और बड़ा खतरा हो सकते हैं।
हम्म हम्म
तो इस संदर्भ में जो आप कहना चाहते थे ये बात सच है कि इसको खारिज करने के लिए बड़े उतावलेपन में हैं लोग, ठीक है, अच्छे खासे लोग इसके विरोध में आ रहे हैं, ठीक है।
हम्म हम्म
लेकिन जब बहुत ज़्यादा लोग संख्या में बात करने लगे तो समझ लीजिए कि सही दिशा में जा रहा है। कुछ दिशाएँ भटकेंगी, इसकी दिशा भटकेगी, कुछ हद तक भटकेगी, वो हर मूवमेंट की अपनी एक प्रॉब्लम होती है छोटी मोटी, ठीक है। हम नहीं कह रहे हैं कि metoo से हम स्त्रियों के सारे मुद्दे कवर कर रहे हैं, हम कहाँ से कह रहे हैं?
हम्म सारे हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
हम कह रहे हैं हम सेक्सुअल असॉल्ट का मुद्दा कम कर रहे हैं। अभी तो उनको प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलने वाली बात, बराबरी वाली बात, घर के अंदर होने वाली बात, दलित और आदिवासी तबकों के साथ होने वाली, गरीब महिलाओं की बात, हाँ ग्रामीण क्षेत्रों में जो महिलाएं रहे उनके होने वाली बात शामिल नहीं हो पा रही है।
सब्जेक्टिव मैटर है ओवरऑल। हम्म
लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये कैंपेन उनके खिलाफ है, ये तब भी सेक्सुअल हरासमेंट के खिलाफ है।
हम्म
तो एटलीस्ट जो बोल रहा है उनके साथ खड़े होइए, ये बात उन तक भी पहुंचाइए जो जहां बोल सके, अच्छी ही बात है।
हम्म हम्म
लेकिन इसका मतलब क्या कि इसको खारिज करने के लिए आप इनको इनको बरक्स में खड़ा कर दें, इनको तुलना में नहीं खड़ा किया जाता कि ये तो शामिल नहीं इसलिए खराब है, ये नहीं होता है, ठीक है।
हम्म हम्म
ये सही है, और सही होता अगर ये भी बोल सकते, ऐसे कहना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। हाँ तो अ, जैनेन्द्र हमारे साथ अभी कितने लोग जुड़े हैं? कोई किसी का सवाल आया है क्या?
नहीं, तारीफ़ ही है। किसी ने लिखा है कि इस संवाद को लेख रूप में लिखा है तो साझा कीजिए, नहीं तो लिखिए।
ओके।
राहुल राज लिखते हैं कि इससे बेहतर बहस किसी भी चैनल पर नहीं होगा।
अच्छा।
तो इस तरह से लोग चर्चा से सहमत हैं।
thank you Rahul Raj.
सुभाष
उसके लिए हम तारा को बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं क्योंकि ये हमारे साथ राज़ी हुए हैं इसी इस सब्जेक्ट पर जो है बहुत ज़्यादा इलेबोरेट करके बात करने के लिए।
सुभाष मलिक ने लिखा है कि ऐसी चर्चाएँ निरंतर खुले मंच पर होनी चाहिए।
ओके थैंक यू
इसी तरह की चीज़ें आ रही हैं, इस तरह का कोई प्रश्न अभी तक।
ओके थैंक यू आप इसी तरह से हमारे साथ जुड़ते रहिए। अच्छा तारा, जैसे कि आपने पार्शियली इस बात का तो आंसर दे ही दिया है, फिर भी मैं इसमें एक वो चीज़ जोड़ूँगी कि why it is being said that it is only a movement of elite class ये एलीट क्लास की महिलाओं का मूवमेंट है, जिसमें कि हैश टैग करके सो कॉल्ड हैश टैग करके जो है अपना इस तरह का मूवमेंट जो है चला रही हैं।
हम्म हम्म
एक तबके का ये कहना है जिसमें कि स्त्रियाँ भी शामिल हैं, क्योंकि उनका ये मानना है कि इस तबके की महिलाएँ जब हमारे तबके की महिलाओं के साथ जो है मतलब इस तरह का अत्याचार होता है तब ये प्रॉपर मुखर नहीं होती हैं, और जब ये इनके साथ हुआ है तो ये जो है मतलब यहाँ पे बोल पाने में सक्षम है, तो ये इस तरह से यहाँ पर आ रही हैं, वरना दलितों के साथ और अंडर प्रिविलेज तबके के साथ तो ये रोज़ की बात है, है ना।
हम्म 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 हम्म।
तो कैसे हम इसको जो है उनको मतलब समझाएँ कि नहीं ये उनका भी उतना ही है जितना कि इनका है।
इस सवाल, इस संशय को मैं दो तरह से हैंडल करता हूँ।
जी।
पहला तो ये कि पढ़े लिखे तो अंबेडकर साहब भी थे, वो अगर ये चीज़ ना लिखते, संविधान ना लिखते, पढ़ लिख करके अगर ये बात ना उठाते तो आज दलितों की पूरी स्थिति क्या होती?
जी।
अब उनको एलिट कह के खारिज नहीं किया जा सकता।
हम्म।
दूसरा एक और एग्जाम्पल देता हूँ कि पूरी आज़ादी की लड़ाई इंडिया में बैरिस्टर्स और वकीलों ने लड़ी थी।
हम्म।
कहने को तो आप भी कह सकते हो विदेश के पढ़े लिखे हैं और राजा रजवाड़े के बेटे बेटी हैं, प्रिविलेज्ड हैं, एलिट हैं, ठीक है, इसलिए इनका फ्रीडम स्ट्रगल बेकार है। ऐसे खारिज नहीं किया जाता। इसका सबसे बड़ा काट ये है, लॉजिक ये है कि क्या एलिट महिलाओं का सेक्सुअल हरासमेंट नहीं होता, उनका असॉल्ट नहीं होता? एक्ट्रेस का हो रहा है, सबका हो रहा है, और अगर वो बोल पा रही हैं, उनके साथ है, सोशल कैपिटल है, उनके बोलने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो बोल पा रही हैं।
अ, उनका मानना ये है कि उनके साथ जो अ, मतलब सेक्सुअल असॉल्ट होता है वो सामाजिक रूप से और बहुत ही ज़्यादा एक्सेप्टेड रूप रूप में होता है, तो वो मतलब स्थिति ज़्यादा भयानक है।
हम्म। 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 हाँ ठीक है, देखो उन्होंने जो ये आलोचना करते हैं वो एक बात तो सही कहते हैं, लेकिन इस सही बात को कहने के लिए आरोप गलत लगाते हैं। ठीक है, ये बात सच है कि एक दलित महिला हो, ठीक है, आदिवासी महिला हो या ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोग हों, महिलाएँ हों, उनके साथ ये बहुत फ्रिक्वेंट होता है और उनके बोलने के चांसेस उस मतलब कल्चर ऑफ साइलेंस को तोड़ने के चांस बहुत कम होते हैं, क्योंकि वो मतलब हज़ार तरह से उनके ऊपर पाबंदियाँ होती हैं, ये बात सच है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो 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 मुंह खोल रहा है वो भले ही एलिट हो, ठीक है, वो पर वो मेंटल ट्रॉमा पर्सनल झेलता है।
हम्म।
आपके चर्चित होने का एक घाटा होता है कि जब आप पर कुछ होता है तो आप और भी कुछ नहीं बोल पाते हो, ठीक है। तो क्या उसका पर्सनल दुख कहीं से कम है? हाँ, ये बोल बोल रही हैं तो इसमें विरोध नहीं होना चाहिए कि ये बोल रही हैं इसलिए फर्जी है।
हम्म।
आप इनको सपोर्ट करिए। हाँ, हमें मिलके ये भी काम करना है हम सबको कि जि, जिनकी आवाज़ हम नहीं बन पा रहे हैं उनको भी आवाज़ बनाएं हम। ये बात सच है, ठीक है। ये बात उत, उतनी ही सच है जैसे पहली वेव की फेमिनिज्म जब चला था, फेमिनिज्म की पहली धारा जब शुरू हुई थी, ठीक है, वाइट वीमेन द्वारा शुरू की गई थी, ये बात सच है, ठीक है।
हम्म।
लेकिन उसमें फिर अगला जब विरोध आया कि ब्लैक वीमेन तो शामिल ही नहीं है, बात सही थी, यह आलोचना सही थी, बाद में शामिल किया गया।
हम्म। वहां पर अभी भी वाइट विमेन और ब्लैक विमेन के बीच में भी एक रेसिज्म को लेके बहुत ज़्यादा एक वो कॉन्ट्रडिक्शन रहता है।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, ये बात सच है। तो ब्लैक फेमिनिज्म शुरू हुआ, फिर ये बात हुई, पहले हुआ पॉलिटिकल राइट मांगे गए, बाद में पर्सनल राइट मांगने शुरू हुए, फिर सेक्सुअलिटी पर बात आई, और अब जा कर के इस लेवल पर बात आई कि बच्चा रखने का अधिकार, शादी करने का अधिकार, और आज की डेट में जो अभी नया चीज़ आया है, ठीक है, जो एडल्ट्री पर वो बात हुई, यहाँ तक आता है ये डिबेट खींच खींच के, ठीक है।
हम्म हम्म। हम्म हाँ हाँ। हम्म।
तो जाहिर सी बात है फेमिनिज्म धीरे धीरे इंक्लूसिव बना है, पूरी तरह सच नहीं था। तो ये मूवमेंट भी कहीं भी दावा नहीं करता इस बात का कि हम कंप्लीट हैं या स्त्रियों के सारे मुद्दे उठा रहे हैं।
हम्म।
तो जो लोग ये बात कह रहे हैं कि स्त्रियों के बहुत सारे मुद्दे इसमें नहीं शामिल हैं, सच बात है, आपका कहना सही है, लेकिन जितने शामिल हैं वो गलत थोड़ी ना है।
हम्म।
तो इसलिए थोड़ा सा पर्सपेक्टिव हमें बदलना चाहिए कि इतना बड़े मूवमेंट को आप खारिज करने के चक्कर में क्या करते हैं कि आप बाइनरी खड़ा कर देते हैं और पूरे मूवमेंट को ख़राब करने के चक्कर में आप ही पीछे पड़ जाते हैं।
हम्म हम्म। तो आप ये कह रहे हैं कि मतलब इसको इंक्लूसिव बनाने की ज़रूरत है बजाय इसके कि अपने आप को इससे डिटैच किया जाए।
ज़रूर ज़रूर ज़रूर। और दो तीन आलोचनाएं मैं और ऐड करना चाहूँगा इसमें, दो तीन आलोचनाएं इसमें ऐड करूँगा, मैं खुद की तरफ से ऐड करना चाहता हूँ कि इस मूवमेंट को, पहली बात तो ये कि ये मूवमेंट स्त्री विमर्श के सारे मुद्दों को लेके नहीं चलता।
हम्म।
जैसे पहला मुद्दा ये है कि आर्थिक जो अपनी स्वावलंबन है उसकी बात नहीं करता, प्रॉपर्टी पर राइट्स की बात नहीं करता।
हम्म।
जाहिर सी बात है कि वो अलग मुद्दे हैं, उन पर भी बात चल ही रही है दूसरे तरीके से।
मतलब एक तरह से जो मुझे समझ में एक तरह से अपने साथ हुए असॉल्ट को लेके मुखर होने का एक तरह से मामला है सिर्फ।
हाँ, मैं हाँ, अब मैं इसलिए इस मूवमेंट को सपोर्ट करता हूँ। सपोर्ट करने के पीछे है मेरी पीएचडी इसी विषय पर है, सेक्सुअल क्राइम अगेंस्ट वीमेन, खास करके रेप, मॉलेस्टेशन, सेक्सुअल हैरेसमेंट और क्रुएल्टी एट होम।
हाँ। हम्म।
मुझे मैग्नीट्यूड का आभास है कि कितने बड़े पैमाने पर यह होता है, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इंडिया में 40 लाख रेप केस दर्ज होते हैं और सिर्फ 10% केस दर्ज होते हैं, उस हिसाब से ये लगभग 4 लाख के आसपास रेप जाता है।
हम्म।
और माइंड it, अभी मैरिटल रेप रिकग्नाइज नहीं है, तब की बात है, ठीक है।
रिकॉग्नाइज नहीं है।
और इसकी अगर भयावहता देखी जाए, कोई लड़की हमें आप मिला दीजिए जो 20-25 साल की हो और वो ये कहे कि पब्लिक में उसके साथ ग्रोपिंग नहीं हुई या भद्दे कमेंट नहीं किए गए हैं या हरासमेंट या तमाम लोगों का रेप भी हुआ, एक लड़की मिला दीजिए जो कह रहे कि कहे मेरे साथ नहीं हुआ है, शायद हज़ार में दो चार मिल जाएं, ठीक है।
हम्म। हम्म।
हम नहीं कह रहे हैं कि ये लड़कियों का मुद्दा है, मी टू ही टू का जो बाइनरी लोग खड़ा कर रहे हैं, मी टू में हाँ
हम्म। हाँ, एग्जैक्टली, ही टू इन्होंने साथ में खड़ा कर दिया, जबकि मी टू तो बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ ही टू खड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। और इसलिए भी नहीं है क्योंकि अमेरिका में ही 2017 में ही चार एक्टर्स, मेल एक्टर्स सामने खुल के आए। एक्टर्स का अगर मैं नाम पढ़ूं तो उनके नाम हैं Terry Crews, James Van Der Beek, इतने बड़े बड़े एक्टर्स खुल के आए हैं कि उनके साथ बचपन में हुआ था, ठीक है। मेन भी आ रहे हैं मी टू कहते हुए, ठीक है। इसका मतलब आपको ही टू स्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं है। मी टू मेन के अगेंस्ट नहीं है, मी टू उस कल्चर ऑफ साइलेंस के अगेंस्ट है, उस शातिर चुप्पी के अगेंस्ट है जो बोलने नहीं दे रहा महिलाओं को कि आपके साथ होगा तो भी आप बोलिएगा नहीं क्योंकि आपका नाम खराब हो जाएगा, क्योंकि आप पर कोई यकीन नहीं करेगा, क्योंकि आप, आप सवाल पूछे जाएंगे, आप क्यों थी उसके साथ, आप कौन से कपड़े पहने थे, आप उस टाइम पर क्यों थी, आप वहाँ क्यों थी, आप पीती क्यों सिगरेट, आप दारू क्यों पी रही थी, आप हंस के क्यों बात कर रही थी, ऐसे हज़ार सवाल आएंगे, ठीक है।
हम्म। हम्म। और सोशली आप ही का नुकसान है।
या पुलिस के पास वो कैसे जाती, हो सकता है वो बच्ची थी उस समय उनको समझ ही नहीं थी, हो सकता है इतनी छोटी थी कि हिम्मत नहीं थी। ऐसे तमाम केसेस एक चुप्पी ओढ़ते हैं, एक चुप्पी ओढ़ते हैं, घर वाले भी चुप करा देते हैं, समाज तो चुप करवाता ही है।
हम्म।
तो उस चुप्पी को तोड़ने की ये मुहिम है, वो किसी के अगेंस्ट नहीं है। आपने देखा होगा कि पूरे इंडिया में अब तक, अब तक सौ लोगों का नाम भी सामने नहीं आया है, लेकिन अफरा तफरी देख रहे हो, अफरा तफरी लोगों को लग रहा है कि मैं ना फंस जाऊं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
दरअसल बात यह है कि आज की डेट में अगर metoo सच्चे मन से स्वीकार करें तो पता लगा 30-40 परसेंट पुरुष फंस जाएंगे इसमें, ठीक है। कोई महिला ये नहीं कह रही कि हम एफ I R करवाने ही जा रहे हैं, कुछ लोग जिनको लग रहा है करना चाहिए वो जा भी रहे हैं, ठीक है, लेकिन ज़्यादातर लोग सिर्फ बात कह रहे हैं, लेकिन डर का माहौल देखिए।
हम्म।
तो इसमें फ़ायदा ये है कि जब आप डरते हैं तब आप अपने आप को कंट्रोल करते हैं, जिसे कहते हैं हिंदी इंग्लिश में डिटरेंस या भयादोहन हिंदी में कहते हैं, कि जब आप भय में रहेंगे तो एटलीस्ट कुछ तो अपने आप पर स्टैंड रखेंगे कि हम अगर किसी के साथ करते हैं तो metoo जैसा कोई कैंपेन चलेगा तो मेरा नाम आ सकता है, तब अपने आप पर आप थोड़ा सा रोक लगाते हैं।
हम्म।
सबसे बड़ी सफलता metoo की ये है कि आज बहुत सारे लोग डर रहे हैं कि नहीं भाई नहीं करना है, ये छिछोरापंथी है, ये गलत है, आज डर रहे हैं।
हम्म।
ये सबसे बड़ी जीत है। इसका एनालिसिस कौन कर पाएगा? जाहिर सी बात है दो चार केस देख करके आप बड़ी आसानी से आलोचना कर देते हैं, लेकिन इसका प्रभाव होता है। जैसे इसका प्रभाव निर्भया रेप, गैंग रेप के बाद हमने देखा था कि निर्भया गैंग रेप के बाद ढाई से लेके चार गुना तक रे-, रेप की रिपोर्टिंग बढ़ गई थी, ठीक है, इसलिए क्योंकि लोगों को लगा अब रिपोर्ट हम कर सकते हैं, ठीक है, इसका असर दिखता है।
हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
ये आपको थोड़ा लंबा समय लगता है इस चीज़, ऐसी, ऐसी, ऐसे मूवमेंट्स का जो असर है उसको इवेलुएट करने में, तो इसलिए खारिज करना बेवकूफ़ी है।
हम्म।
ये मूवमेंट सेक्सुअल असॉल्ट के प्रति जो ओढ़ी गई चुप्पी है, ठीक है, जिस मेंटल ट्रॉमा से आज करोड़ों महिलाएँ गुजर रही हैं कि मेरे साथ ऐसा हुआ था, एंग्जाइटी फीलिंग आता है, कई बार वो होश खो बैठती हैं, कई बार पसीने से तरबतर अ-, अनिद्रा से गुजर रही हैं, स-, काउंसलिंग ले रही हैं, ठीक है, आज वो बोल करके अगर थोड़ा ठीक फील कर रही हैं या फिर अपनी बात कह पा रही हैं, क्या बुरा है? आपको इतना क्यों बुरा लग रहा है?
ठीक है, एक सवाल आ रहा है।
हम्म, बिल्कुल, हाँ बताइए इस कोई सवाल।
जी।
सवाल सवाल यह है कि हमारे देश में शैक्षणिक विभाग या यूनिवर्सिटी में भी ऐसी घटनाएँ घटती रही हैं, फिर वहाँ चुप्पी क्यों है?
हम्म।
क्यों कोई सामने नहीं आ रहा है? इसके पीछे क्या कारण है? इस कैंपेन को वहाँ कैसे लाया जा सकता है? साथ ही क्लास और कास्ट वाले सवाल को कैसे समेटा जा सकता है इस कैंपेन के तहत?
अ, क्लास और कास्ट वाला तो जैसा कि अभी अभी हमने जिक्र भी किया है, ये जो, अ, बोल रहे हैं यूनिवर्सिटी के लेवल पर ये किस तरह से हम लोग इसको
यूनिवर्सिटी
सवाल बिल्कुल अच्छा है।
ला सकते हैं?
यूनिवर्सिटी के लेवल पर आपने देखा होगा कि मेल प्रोफेसर ज़्यादा होते हैं, फीमेल प्रोफेसर, फीमेल टीचर्स प्राइमरी तक सीमित रहती हैं। पहला तो ये। यूनिवर्सिटी लेवल पर क्या होता है कि आपके असाइनमेंट होते हैं या फिर कुछ अ- उ- अगर आप P H D M Phil कर रहे होते हैं तो आप एक सुपरवाइज़र के अंडर होते हैं, और वो जो प्रिविलेज है, मेल होने का प्रिविलेज प्लस आपकी जॉब होने का प्रिविलेज, आप जॉब में हायरार्की में ऊपर हैं तो उसका प्रिविलेज, और आप कहीं ना कहीं अपनी जो यौन कुंठा है जो शुरू से भरी है, जो कभी इस बीच में दूर नहीं की गई, जेंडर सेंसिटाइजेशन आपका नहीं हुआ, तब आप अपनी उस पोजीशन का, उस पावर का फ़ायदा उठाते हैं अपने स्टूडेंट के साथ, ठीक है।
हम्म।
तो ये फ़ायदा ये देखा गया है, ठीक है। कुछ एक केस आते हैं उल्टा इसका, वाइसी वर्षा आता है, लेकिन ज़्यादातर देखा गया है कि मेल ऐसा करते हैं। ऑफ कोर्स सबको ताज्जुब ये होता है कि ये तो प्रोफेसर हैं, समाज को गाइड करने वाले, ये ऐसा कैसे करते हैं?
हम्म।
बिल्कुल हाँ, बिल्कुल हो सकते हैं।
घर परिवार वाला आदमी है,
इसमें घर परिवार का होने के नाते पीएचडी कर, कर रहे हो या प्रोफेसर हो, ज़रूरी नहीं कि आप जेंडर सेंसिटाइज पर्सन हो।
ये सोसाइटी इस तरह का प्रिविलेज देती है, घर परिवार वाला आदमी है, ये क्यों ऐसा करेगा?
हाँ, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं, क्विड प्रो को के थ्रू भी होती हैं, जबरन भी होती हैं आपको फेल करने का, क्योंकि आप ऐसी डिग्री ले रहे होते हैं कि आप बीच में छोड़ के जाना नहीं चाहते हैं और आप बहुत बुरी तरह क्विड प्रो को वाले स्थिति में आ जाते हैं, अथवा आप डायरेक्टली मजबूर होते हैं और आपके साथ ये होता है।
हाँ, हाँ। बिल्कुल।
ये जेंडर सेंसिटाइजेशन कैसे होना चाहिए कि आप एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी जो बनती है उसको मजबूत करिए और फुल कॉन्फिडेंशियलिटी के साथ इतना मौका होना चाहिए कि ये बात कह सकें, ठीक है। क्योंकि ये दुनिया इतनी खतरनाक है, खास करके एकेडमिक दुनिया मानता हूँ, लिटरेचर एकेडमिक ये दुनिया, मतलब कोई भी दुनिया जहाँ पर मेल फीमेल हैं इस सोसाइटी से, वो इसी सोसाइटी के पार्ट हैं, किसी का जेंडर सेंसिटाइजेशन ढंग से होता नहीं, तो सब उसी तरह ख़राब हैं, वो कुछ भी पढ़ लिख रहे हैं, जज बन जाएँ, ठीक है, सांसद बन जाएँ, या कुछ भी हो जाए, कोई मिनिस्टर बन जाए, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। आपका जेंडर सेंसिटिविटी नहीं, आपके जेंडर जेंडर सेंसिटाइजेशन नहीं हुआ है तो आप किसी भी पोस्ट पर जाएँगे, जितने बड़े पोस्ट पर जाएँगे उतना इसका दुरुपयोग करेंगे। कास्ट क्लास वाली बात मैंने बताई कि ये बात एकदम सही है, ये जो क्ला कास्ट भी एक क्लास ही है और क्लास तो है ही, ठीक है। तो कास्ट का होने के नाते एक तो आपकी क्लास यूजुअली क्या होती है, आप तीन चार तरह से आपका जेपर्डाइजेशन होता है, ठीक है।
हम्म।
लोअर कास्ट का होने के नाते आपकी प्रोबेबिलिटी गरीब होने की ज़्यादा बढ़ जाती है, प्लस सोसाइटी भी आपकी बातों पर कम यकीन करेगा अगर आप मुंह खोलेंगे।
हम्म। हम्म।
तब आप ऊपर की जाति में हैं तो इनका शोषण आप आराम आसानी से अपने उस पावर का इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है। तो ये बात है कि अगर इसको इंक्लूड कर लिया जाए metoo में तो और बेहतर, ठीक है।
हम्म। क्योंकि क्लास और कास्ट डिवाइड का सवाल बार बार आ रहा है इस पे।
आने आना भी चाहिए, ये डिवाइड आना ही चाहिए। इस आधार पर metoo कैंपेन की आलोचना मैं मानता हूं की जानी चाहिए, लेकिन इस आधार पर नहीं की जानी चाहिए कि ये एलिट महिलाओं का इसलिए खारिज कर दिया जाए।
हम्म।
नहीं, इस आधार पर खारिज मत करिए, इस आधार पर आलोचना करिए कि इनको भी शामिल करिए, इसको इंक्लूसिव बनाइए, इसको फर्जी कह के खारिज करने की कोई बात नहीं। इसी साथ मैं दो तीन चीज़ें और इसमें जोड़ देना चाहता हूँ कि इस बात का मतलब मैग्नीट्यूड कितना है, ठीक है। इस बात का मैग्नीट्यूड आज फेसबुक पर मौजूद गांव से भी बहुत सारे लोग जुड़े हैं, मेरे खुद के अकाउंट में 20 लोग कम से कम गांव से हैं। तो ये कहना बेकार है कि फेसबुक पर सिर्फ एलिट लोग जुड़े हैं। मैं खुद गांव का हूं और मेरे गांव के कम से कम 20 लोग जुड़े हुए हैं मुझसे, तो गांव के लोग भी जुड़े हुए हैं, ठीक है।
हम्म।
तो पहली बात तो ये इसको और इंक्लूसिव बनाया जा सकता है, हर किसी चीज़ को इंक्लूसिव बनाया जा सकता है, ठीक है।
हम्म।
तो इसको और बनाया जा बनाया जाना चाहिए। मैग्नीट्यूड की जहाँ तक बात की जाए, मैग्नीट्यूड इतना भयानक है कि 50% पॉपुलेशन तो फीमेल की है, वो तो हैं ही पीड़ित, बाकी के मेल में भी आधे पीड़ित हैं, और इन सबके परपीट्रेटर, इन सबके सेक्सुअल हरासर हैं कौन?
हम्म। हाँ।
मेल, ठीक है।
मेल्स।
100 में से कम से कम पंचानवे सेक्सुअल हरास या रेप करने वाले मेल हैं, चाहे वो मेल का करें या फीमेल का या थर्ड जेंडर का करें, हैं मेल, ठीक है, क्योंकि सोसाइटी ऐसी तैयार की गई है। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फीमेल ये काम नहीं कर सकती, लेकिन आप दोनों को एक बराबर पलड़े में नहीं कर सकते, क्योंकि समाज बराबर पलड़े वाला है ही नहीं।
हम्म। नहीं रख सकते। हम्म।
आप ये नहीं कह सकते कि मर्दों का मुद्दा कोई नहीं उठा रहा, उठाइए ना, आपके साथ अगर हुआ कौन रोक रहा है, आप उठाइए, कौन नहीं उठा रहा, कौन मना कर रहा है कि नहीं नहीं तुम तुम गिल्टी हो, कौन कह रहा है ऑल मेन गिल्टी, वो तो आप उठा रहे हो कि all men are not guilty, ठीक है, एक्चुअली एग्जैक्टली।
हम्म। यहाँ पे तो फेमिनिज्म से बचाने के लिए पूजाएं रखी जाती हैं, जो मुझे याद आता है।
तो कौन मना कर रहा है कि कि पुरुषों के साथ नहीं होता? मैं जानता हूँ, मेरे चार दोस्त हैं, उनके साथ सोडोमी हुई थी, आज वो डॉक्यूमेंट्री बनाए हैं, नाम नहीं मेंशन करूंगा लेकिन सलाम करता हूं उनको।
हम्म।
उस डॉक्यूमेंट्री में मैंने भी अपना interview दिया है, मैंने बताया कि आप लोगों को मैं सलाम करता हूं कि आप कह सके इस बात को इस उम्र में आकर के, लेकिन तब तक नहीं कह पाए थे, आज तीस की उम्र है तब जाके कह पा रहे हैं, खुल के आए हैं। उनमें से एक का शोषण एक महिला ने किया था, बिल्कुल मैं मान सकता हूँ किया था, लेकिन अगर सौ में से एक केस में महिला शोषक है और निन्यानवे मर्द शोषक हैं तो दोनों को बराबर मत करिए, बराबर है भी नहीं। और खारिज भी मत करिए कि इनकी बात नहीं आ रही तो इनको खारिज कर दिया जाए। बराबर है भी नहीं सोसाइटी, तो ज़बरदस्ती संतुलन बनाने की कोशिश ना करें।
ज़बरदस्ती संतुलन बनाने की कोशिश ना करें। खैर फ़िलहाल जो है एक स्त्री होने के नाते मैं खुद जो है metoo का जैसे माहौल है तो मैं सबसे पहले जो है तारा शंकर और कई सारे जो इस तरह के हमारे खासकर जो पुरुष दोस्त हैं जो इस मुहिम में हमारे साथ शामिल हैं, क्योंकि जिस तरह का हम लोग इसमें जो है मुखालफत जो है इसकी देख रहे हैं वो बहुत ही क्या बोलें, बहुत ही निंदनीय है, बहुत ही ख़राब है। तो ऐसे में बहुत ही एक आशा मतलब कि मन में जगती है जब इस तरह के पुरुष हमारे साथ साथ होते हैं। तो देखने वालों को भी और इसमें जो जिनको हम लोग नहीं भी जानते, जो इस कैंपेन में शामिल हैं, जो किसी भी तरह से जो है महिलाओं के मुद्दों में जो है पुरुष होने के नाते सामाजिक प्रिविलेज होने की वजह होने के बावजूद जो है इसमें शामिल हैं। हालांकि ये बहुत ही नॉर्मल सी बात है, लेकिन फिर भी हम उनके बहुत बहुत आभारी हैं। फ़िलहाल जो है हमने जैसा कि वादा किया था कि इसको जो है दोनों तरफ से मतलब एक महिला की तरफ से क्या सवाल आते हैं और एक पुरुष की तरफ से क्या सवाल बनते हैं, दोनों पर चर्चा की जाएगी। तो मेरा फ़िलहाल जो है पार्ट पूरा हुआ है, एक लड़की लड़कियों की तरफ से इस पर क्या क्या सवाल बनते हैं वो मैं पूछ चुकी हूँ। तो फ़िलहाल पुरुषों की तरफ से किस किस तरह की क्यूरियोसिटीज़ हैं सारी की सारी जो हैं ये जैनेन्द्र अब आपसे पूछेंगे। So Jainendra, over to you.
सारे सवाल तो आसिमा ने पूछ ही लिए हैं दोनों तरफ के, लेकिन कुछ सवाल मेरे मन में भी हैं, वो मैं पूछना चाहता हूँ। जैसे कि आपने कहा कि स्त्रियों की तरफ से भी इस तरह के शोषण हुए हैं और पुरुषों की तरफ से तो होते ही रहे हैं, तो क्या वजह है कि मतलब एक इंसान के अंदर इस तरह की प्रवृत्ति पाई जाती है? इसमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो शादीशुदा हैं, उनका एक अच्छा खासा परिवार है, इसके बावजूद वो इस तरीके से करते हैं। तो क्या प्राकृतिक तौर पर एक इंसान एक पार्टनर के साथ संतुष्ट नहीं हो सकता, या या क्या किस तरह का सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन है कि लोग इस तरह की चीज़ें करते हैं?
पहली बात तो ये है कि सेक्स और रेप में ज़मीन आसमान का अंतर होता है, ठीक है। पार्टनर एक नहीं, अगर आप किसी के प्रति वफादार जिसे कहते हैं कॉमन टर्म्स में, वो नहीं है, तो आप रोज़ किसी और के साथ सेक्स करें तो भी आप संतुष्ट नहीं होंगे, वो बात अलग है। सेक्स मिलने की फ्रीक्वेंसी बढ़ा देने से रेप रुकेगा, ये बेवकूफ़ी है ये बात कहना, ठीक है। और इसका कोई प्राकृतिक कारण नहीं होता है। सेक्सुअल हैरेसमेंट हो, जबरन यौन कुंठा शांत करने की बात हो, या फिर उस टर्म्स में कहें तो रेप हो, ये सोशली लर्नेड बिहेवियर है। आप यहाँ समाज में आके सीखते हैं, और ऐसा नहीं कि दुनिया के हर समाज में रेप होता है। एक स्टडी है, मेरी पीएचडी के दौरान मैंने उसको रेफरेंस भी रेफरेंस में दिया था कि एक सौ एक सौ पचास या सत्तावन आदिवासी समुदायों का स्टडी करके पी आर संडे करके एक महिला है, उन्नीस सौ इक्यासी का ये रिसर्च है, हम्म।
हम्म।
उन्होंने पाया कि साठ के आसपास उन समुदायों में साठ साठ के आसपास आदिवासी समुदायों में रेप के बारे में वो जानते ही नहीं थे। उनके उनके हाँ शब्द तो है नहीं।
शायद शब्द भी नहीं है उस वहाँ के।
उन्होंने कहा कि हमारे हमारे समाज में यह घटित ही नहीं हो कि किसी ने ज़बरदस्ती किसी के साथ कर लिया सेक्स। कहने का मतलब उन्होंने सिखाया ही नहीं अपने बच्चों को, खुद भी नहीं सीखा कि सेक्स के लिए जबरन करने की कोई ज़रूरत है, ठीक है। तो ज़बरदस्ती करना, ठीक है, आप सीखते हैं, ये सोशली लर्नेड बिहेवियर यानी कि सोसाइटी की प्रॉब्लम है, ठीक है। हम मानते हैं कि metoo कैंपेन से कुछ ज़रूरी मुद्दों पर फोकस नहीं किया जा रहा है, तो metoo दावा भी नहीं कर रहा है ना कि हम ज़रूरी मुद्दों पर एकदम से फोकस कर रहे हैं कि ये जड़ से ख़त्म कर देंगे। ऑफ कोर्स जो कल्चर, ये कल्चर ऑफ साइलेंस डेवलप हुआ है, साइलेंस का जो कल्चर है, सेक्सुअल हरासमेंट से बात की या ना बोली जाए, शर्म की बात है, ये बेइज्जती हो जाएगी, ये आता कहाँ से, ये डेवलप कहाँ से होता है? जाहिर सी बात है कि महिला कमतर इंसान मानी गई है, ठीक है, समाज में, कि ये इनके अधीन है, ये उनके अधीन है, ये घर तक सीमित रहें, ये वो करें, ये बच्चा पैदा करने की मशीन के रूप में ट्रीट हो जाएं। देवी भी एक तरफ मान लेते हैं, लेकिन इंसान मानने से कतराते हैं, या तो देवी या तो दासी, बीच वाला बराबर का इंसान नहीं माना जाता है। आपके अंदर ये बात आती कहाँ से है? आपके मन में धीरे धीरे भर दिया जाता है कि इनसे सेक्स इन्हीं से किया जाना चाहिए और ज़बरदस्ती हो जाए तो भी कोई बड़ी बात नहीं। हालांकि आप रेप मेल के साथ भी करते हैं, ऐसा नहीं कि रेप मेल मेल के साथ रेप नहीं होता, रेप नाम नहीं है उसको सोडोमी नाम रखा गया है, लेकिन ऐसा होता है। तो आप सीखते हैं, ठीक है, हम सबके दिमाग में ये बात भरी जाती है कि कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से, प्रत्यक्ष कोई नहीं कहता ऑफ कोर्स, किसी घर में नहीं सिखाया जाता कि रेप कर दो, लेकिन जब ऐसी कोई बात आती है तो बड़े नॉर्मलाइज तरीके से बात किया जाता है, एज if कि कोई गड़बड़ ही नहीं है सेक्सुअल हरासमेंट और ये तो हम सीखते हैं, इसको बदला जा सकता है, जेंडर सेंसिटाइजेशन किया जा सकता है। ऐसी सोसाइटीज़ हैं जहां रेप ना के बराबर है अथवा बिल्कुल भी नहीं है, तो ये प्राकृतिक तो कतई नहीं है। ऐसा कोई सेक्सुअल डिज़ायर नहीं है या इरेक्शन नहीं है जिसको शांत करने के लिए, दबाने के लिए आपको किसी का रेप करने की ही ज़रूरत पड़े। आप मास्टरबेशन करिए, मास्टरबेशन में क्या जाता है आपका, ठीक है, मैक्सिमम आप इजैकुलेट होने के बाद आप क्या कर लेंगे? अगर इतना खुल के हम बात कहें, ठीक है, तो बहुत क्लियर है कि रेप का डिसीजन आपका डिसीजन है, रेपिस्ट का डिसीजन है। ये इल्ज़ाम मत लगाइए कि किसी ने ड्रेस कैसे पहना था, वो रात में क्यों गई थी, वो हंस के बात कर रही थी, या उसने वो ड्रेस पहना हुआ था, ठीक है, या वो इशारा कर रही थी। आपकी रीडिंग गलत है, आपकी रीडिंग गलत है, इसलिए आपको किसी ने नहीं रोका है कि अपना सेक्सुअल डिजायर शांत करने के लिए, ठीक है, आप मैस्टरबेट नहीं कर सकते। नहीं कर सकते तो एटलीस्ट एक बालिग लड़की या जिससे आप प्रेम करते हैं, एटलीस्ट उससे एक गुजारिश तो करिए, उसकी कंसेंट लीजिए, उसकी मर्जी मर्जी होनी चाहिए उसमें ना, फिर कौन रेप कहेगा? कोई नहीं कहेगा। लेकिन नहीं, आपको ज़बरदस्ती करनी है।
ठीक है।
मैं ये कह रहा हूँ कि आपका रिसर्च इसी तरह के मुद्दे पर है तो मैं इसमें एक जिज्ञासा मेरे अंदर आ रही है कि भारतीय समाज और जो बाहर का समाज है खासकर अगर हम यूरोप की बात करें तो उस दोनों समाज में किस तरह का अंतर है इसको लेकर के?
जी। हाँ। हाँ। कोई ख़ास अंतर नहीं है। उस समाज में भी कुछ एक, वो पूरा एक एक समाज नहीं है, मोनोलिथ नहीं है। इंडिया भी मोनोलिथ नहीं है, यहाँ भी तमाम आदिवासी समुदाय में रेप बहुत कम होता है, कुछ में होता भी है, ठीक है। इंडिया में भी रेप हर जगह बराबर नहीं होता, लेकिन मोटा मोटी जो मेन स्ट्रीम इंडिया है वहाँ पर रेप बहुतायत होते हैं। आज की डेट में भी हिमालयन स्टेट्स में आप चले जाए जहाँ आदिवासी समुदाय हैं, कम केस आते हैं, बहुत कम केस आते हैं रेप के। तो यूरोप में भी सारी कंट्रीज़ नहीं है ऐसी जहाँ पर मतलब नहीं होते ऐसे, बहुत सारी कंट्रीज़ है जहाँ रेप होते हैं। ब्रिटेन में बहुत रेप होता है, फ्रांस में होता है, ठीक है, अमेरिका में बहुत होता है, दक्षिण अफ्रीका में होता है, यूरोप के तमाम कंट्रीज़ में होता है, लेकिन कुछ कंट्रीज़ बहुत बेहतर कंडीशन में हैं। इस कंडीशन में है कि महिलाएँ प्रॉस्टिट्यूशन में होने के बावजूद निकल के नॉर्मल लाइफ जी सकती हैं, ठीक है, और ये बाद में उन्होंने सीखा है, ठीक है, कि कैसे नॉर्मल किया जाए। तो वेस्ट भी अच्छा नहीं है इस मामले में, बहुत कंपैरेटिवली कुछ एक कंट्री हमसे बेहतर हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमारी सिचुएशन निश्चित तौर पे बहुत ख़राब है, हमें सुधारने की ज़रूरत है। हम किसी को पैमाना मान के नहीं सुधर रहे हैं, पैमाना हमारा ये होना चाहिए कि एक भी रेप क्यों हो, हमारा पैमाना तो वो है परफेक्ट, एक भी रेप क्यों हो, नहीं होना चाहिए। क्यों एक भी सेक्सुअल हरासमेंट केस हो, हमें वेस्ट से क्यों उदाहरण लेना है? वेस्ट भी तमाम कमियां हैं, हाँ वेस्ट में कुछ अच्छाइयाँ भी हैं जो समय के साथ हमने सीखा है।
अच्छा आ, क्या आपको नहीं लगता है कि आ, हमारे समाज में आ, बचपन से ही या स्कूल से ही आप देखिए कि यहाँ पर कॉलेज भी लड़कियों के अलग होते हैं या क्लास में भी लड़कियों को अलग बिठाने का या लड़कों को अलग बिठाने का या साथ भी है तो एक कोना लड़कियों के अलग होता है लड़कों के लड़कों के लिए अलग होता है।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो एक छोटी सी उम्र से छोटी सी उम्र से लड़के लड़कियों के बीच एक दूरी रखी जाती है और इसका असर ये होता है कि जब वो बड़े होते हैं या जब इस अवस्था में आते हैं तो शायद इस चीज़ का में वो संतुलन नहीं बिठा पाते।
हम्म। हम्म। हाँ।
जैसे कि अभी अब छोटे शहर में देखेंगे पर्व त्यौहार का समय है तो छोटे बच्चे निकलेंगे मेले में और लड़कियों को छूने की टच करने की कोशिश करेंगे तो ये सब प्रवृत्ति जन्म लेती है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो इसको इस किस तरह से सुधार किया जा सकता है इन सब चीज़ों में?
इसमें जैनेन्द्र, इसमें देखो, एक तो लॉन्ग टर्म सोल्यूशन ही इसका सोल्यूशन है और जेंडर सेंसिटाइजेशन एकमात्र चीज़ है। उसके तरीके अलग हो सकते हैं कि आप पहली कक्षा से जैसे science, math, social science, biology इन सब के सब्जेक्ट डालते हैं, ऐसे ही जेंडर सेंसिटाइजेशन का अलग सब्जेक्ट ही डाला जाना चाहिए, क्योंकि ये पूरी पॉपुलेशन से जुड़ा हुआ है। It's not about women only, it is about entire population, male female third gender सबसे जुड़ा हुआ है। तो मेरा मानना है एज ए सब्जेक्ट आप डालिए और शुरू से ही सेंसिटिविटी बढ़ाइए, ठीक है। दूसरा चीज़ ये है कि तुरंत क्या किया जाए।
त्वरित इलाज तो इसका कुछ होता नहीं। त्वरित इलाज में क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा पनिशमेंट या भयादोहन होता है कि आप डरा के रोकें, मोरालिटी सिखाएँ ज़बरदस्ती, ठीक है।
हम्म। हम्म।
ये सोल्यूशन नहीं होता, ये कहीं ना कहीं उभर के आता जो प्रॉब्लमेटिक होता है। तो लड़की लड़कियों को अलग करना, उनमें संवाद ना स्थापित होने देना। तो जब एक प्यूबर्टल एज शुरू होता है, नौ साल से लेकर ग्यारह बारह की उम्र में जो शुरू होता है, उसमें आपके जो सेक्सुअल ऑर्गन डेवलप होते हैं या फिर हार्मोनल इम्पैक्ट होता है, तो आपके अंदर क्यूरियोसिटी होती है कि ये चीज़, ये नया चीज़ क्या है, और इस नया चीज़ का आंसर वो अपने से थोड़े से बड़े लोगों से पाते हैं, और वो भी आधे अधूरे तरीके से, गलत तरीके से। अब उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए वो किसी लड़का अथवा लड़की को खोजते हैं, और नहीं मिलता तो कुछ तो जानवरों तक चले जाते हैं, ठीक। यही ज़रूरत है पेरेंट्स के लेवल पर, टीचर के लेवल पर खुल के बच्चों से बात करने की कि ये चीज़ क्या है और ये चीज़ करोगे तो गड़बड़ कैसे है और ये चीज़ नहीं करोगे तो कहीं कैसे सही है। वहाँ से सेंसिटाइजेशन की, यानी सेक्स एजुकेशन भी होना चाहिए, और वो घर से शुरू हो तो बेहतर है, ठीक है। मम्मी माँ बाप, सवाल ये उठता है कि माँ बाप भी उतने जेंडर सेंसिटाइज नहीं है, तो एक बहुत लंबे समय तक जेंडर सेंसिटाइजेशन की ज़रूरत है, तब होता है। अब अगर इस यहाँ metoo metoo कैसे जुड़ा है इस बात से? बिल्कुल metoo जुड़ा हुआ है इस बात से कि वही सेम लोग जब और बड़े होते हैं तो उसी प्रिविलेज का, मेल होने का प्रिविलेज अथवा ऊंची पोस्ट पर होने का प्रिविलेज, वो मेल हो अथवा फीमेल, अथवा ऐसी पोजीशन में होने का कि आपको हम ये फेवर मांग सकें, उसका फ़ायदा उठाया जाता है आगे चल के भी, और वो बाद में metoo metoo जैसे एक आउटबस्ट में, एक आउटरेज में, एक आवाज़ में तब्दील होता है। और ये पहली बार नहीं है, metoo नाम से पहली बार है ना, इस तरह की चीज़ें आई हैं उभर के और पूरा शोर मचा है, ठीक है। मैंने बताया ही, चार चार उदाहरण आपको बताए, फुलमनी दास का केस, मथुरा दास का केस, भंवरी देवी का केस, उसके बाद निर्भया गैंगरेप का केस, ठीक है। एक चीज़ थोड़ा थोड़ा आता है बीच में कि ये बहुत केस सेलेक्टिव आउटरेज होता है, हर मूवमेंट केस सेलेक्टिव होता है, कोई तो एक पॉइंट होता है जहाँ से बस्ट आउट करता है। ये बात सच है कि रोज़ दो थप्पड़ किसी को मारो, लेकिन मारते मारते इतना हद हो जाता है, रोज़ दो थप्पड़ मारोगे, किसी दिन गुस्से में वो आदमी उसी दो थप्पड़ पर अंतिम पॉइंट मान के तुम्हें हो सकता है तुम्हारा मर्डर कर दे। तो एनालिसिस ये होगा कि दो थप्पड़ पर किसी का कोई कैसे मर्डर कर सकता है, लेकिन ये नहीं काउंट कर रहे हैं कि ये दो दो थप्पड़ हर रोज पड़ रहा था उसे, और वो त्रस्त आकर के उसके ब्रेकिंग पॉइंट पर आ गया, तो वो एक केस उसका बर्निंग पॉइंट बन जाएगा और वो इनिशिएटिंग पॉइंट बन जाएगा जहाँ से शुरू होता है मूवमेंट। तो मूवमेंट हमेशा एक छोटे पॉइंट से शुरू होता है, और कुछ केस ज़्यादा चर्चित होते हैं, वो तो थोड़ी मीडिया की भी कमी होती है, और कुछ हद तक ये भी होता है कि जो जितना बड़ा नाम सो कॉल्ड सोसाइटी में उतना ही बड़ी चर्चा।
ये बात बुरी भी होती है और कुछ सेंस में स्वाभाविक भी होती है, ठीक है। ये बात सही है कि तनुश्री दत्ता ने जो शुरू किया इंडिया में दोबारा, तो तनुश्री दत्ता वाला केस हाईलाइटेड रहेगा, ठीक है। लेकिन एक गांव की महिला अगर ये बात कहती है तो शायद उसकी बात उतनी नहीं सुनी जाएगी जो सुनी जानी चाहिए, हमारे द्वारा, मीडिया द्वारा, हम सबके द्वारा सुनी जानी चाहिए। यही तो किसी मूवमेंट को सफल बनाने का एक तरीका होता है। लेकिन खारिज तब भी नहीं किया जाना चाहिए, आलोचना जरूर होनी चाहिए। खारिज करना थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होता है हमेशा।
क्या कोई प्रश्न आया है?
नहीं, प्रश्न तो फिलहाल बिहार के ये नील निशु हैं, उनका एक पैरा में पूरा सवाल है।
हम्म।
बिहार के लखीसराय ऑब्लिक जमुई ऑब्लिक मुंगेर के नक्सल प्रभावित प्रभावित क्षेत्र में जब बाहर से नक्सली नेता आते हैं तो आदिवासियों के घर से लड़कियों की डिमांड की जाती है, खुलकर कोई सामने नहीं आ पाता, उनके लिए क्या सॉल्यूशन है, वो कहाँ जाए?
हम्म। अच्छा, ठीक है। तो मेरा साफ मानना है कि जब रेप की बात हो या सेक्सुअल हरासमेंट की बात हो, तो वो लेफ्ट हो, राइट हो या कोई भी पॉलिटिकल झुकाव वाले पार्टी हो, ठीक है, मेल होने का प्रिविलेज बहुत कम लोग छोड़ते हैं। तो बिल्कुल उन पर सवाल उठता है। अगर इस तथ्य में, चूँकि ये ऐसा तथ्य कहा गया है जिसमें सच कितना है ये हम नहीं जानते, लेकिन ये बात सच है कि चाहे लेफ्ट का मूवमेंट हो या राइट का मूवमेंट हो या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी का लीनियंसी, मतलब आपका झुकाव हो जिस पर बेंडिंग हो, उससे फ़र्क बहुत कम पड़ता है। लोग देखे गए हैं कि हर तरह की पार्टियों में ऐसे लोग हैं जो ये काम करते हैं और अपने मेल होने का ये प्रिविलेज बार बार उठाते हैं। एकदम सवाल किया जाना चाहिए, बिल्कुल नहीं छोड़ा जाना चाहिए। अगर आप अपने सच सही होने का दावा करते हैं चौबीस कैरेट, तो आप पर और सवाल उठना चाहिए। बिल्कुल ये सवाल सबसे पूछा जाना चाहिए। आप मंत्री हों, सांसद हों, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हों, किसी भी पोजीशन पर हों, प्रोफेसर हों, कोई भी हों, सवाल आप पर उठना चाहिए। और ये मैं मानता हूं कि वो जवाबदेह हैं।
मुझे लगता है कि आ, हमने लगभग सारे प्रश्न जो हमारे मन में थे,
अमिताभ पांडे सर ने तारीफ की है, वो साइंटिस्ट है, वो कह रहे हैं तारा तो सितारा है, और अजय कुमार यादव ने एक्सीलेंट कहा है।
तो मुझे लगता है कि हम हमारे मन में जो सवाल थे अपनी तरफ से हमने पूछने की कोशिश की है। उम्मीद है कि आप लोग संतुष्ट होंगे। अगर कोई सवाल होगा तो हम आगे भी फिर से तारा जी से जुड़ने की कोशिश करेंगे।
ज़रूर ज़रूर ज़रूर।
तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। मैं और आशिमा एक बार फिर से आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।